RP Bharat, केवल खबरें और कुछ नहीं।
नमस्कार, मैं हूं अंजलि, RP Bharat में आपका स्वागत करती हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की किसी प्रमुख खबर से। हरलाखी थाना क्षेत्र के मधुबनी टोला में प्रवासियों द्वारा किया गया सड़क जाम। बताते चले कि यह सड़क हरलाखी से बेनीपट्टी अनुमंडल को जोड़ने वाली मुख्य सड़क है। शुक्रवार की सुबह से ही इस सड़क को जाम किया गया। सभी प्रवासी कोई दिल्ली से, कोई मुंबई से तो कोई हैदराबाद से आए हुए हैं। सरकार के द्वारा दिए गए निर्देश अनुसार सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए सड़क जाम की। इन सभी प्रवासियों का कहना है कि पिछले 4 दिनों से किसी भी प्रवासी को खाना पीना नहीं दिया जा रहा है। इन सब का कहना है कि इस विद्यालय में लाइट भी नहीं है। साथ ही उन्होंने बताया कि इस सभी समस्याओं को लेकर मुखिया मोहम्मद इजहार से बात की, लेकिन उनका कहना है कि हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। इस संबंध में बीडीओ साहिबा से बात करें। हमने सबों से बात करने का प्रयास किया लेकिन नहीं हो पाई। अभी तक हम लोगों की समस्या को सुनने के लिए कोई भी नहीं आया है। बता दें कि यह मामला उत्क्रमित उर्दू हिंदी मध्य विद्यालय मधुबनी टोला का है। उसके बाद करीब 10 बजे एसआई धर्मेंद्र कुमार, बीडीओ अरुणा कुमार चौधरी अपने दल बल के साथ पहुंचकर अपने सूझबूझ से मामले को शांत कर सड़क जाम हटवाया। मधुबनी से शादाब अख्तर की रिपोर्ट।
समस्या ये है कि हम लोगों को खाना उना सब कुछ नहीं दे रहा है। यहाँ तीन दिन खाना दिया, इसके बाद कुछ बंद कर दिया गया है।
कौन से स्कूल में?
उर्दू मध्य विद्यालय उर्दू सोटगांव है।
अच्छा, आप भी प्रवासी हैं, बाहर से आए हुए हैं।
जी, बाहर से आए हुए हैं।
कितने दिन से खाना नहीं दे रहे हैं?
3 दिन दिया है, इसके बाद नहीं दिया खाना उना।
और क्या बात है?
और भी जो आदमी आता है ना कार्यकर्ता, वो आता है, फोटो खींचता है, इसके बाद चले जाता है।
हाँ जी।
सर, हम लोग मतलब बाहर से आए हुए हैं और यहाँ क्वारंटाइन सेंटर में है। हम लोग मजदूर आदमी है, वहाँ भी बाहर भी 2 महीने 2.5 महीने हम लोग परेशान रहे और यहाँ आए हैं। जो सरकार का नियम कानून है उस अनुसार से हम लोग रह रहे हैं, कोई उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन हम लोग मतलब 5, 6, 7 दिन हो गया और खाना पीना दिया और आज के डेट में खाना भी बंद है 2-3 दिन से। और हम लोग को मतलब जो सरकार का योजना है, सुविधा है, जो सामान वगैरह दिया जाता है, हम लोग को कोई सुविधा, एक भी सुविधा अभी तक नहीं मिला है।